हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। तो पिछले कुछ दिनों से वीडियो नहीं आ रहा था क्योंकि मेरा तबीयत थोड़ा ख़राब था, लेकिन अभी से मैं पूरी कोशिश करूंगा कि वीडियो को रेगुलर बेसिस पे अपलोड करूं और जल्द से जल्द हम लोग अपना सिलेबस को भी कंप्लीट करेंगे। तो आज हम देखने वाले हैं क्लास 12 इंग्लिश में पोएट्री का चैप्टर नंबर 3 का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जिसका नाम है now the leaves are falling fast. तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 में है कि for Auden poetry was a dash, यानी इस चैप्टर के जो लेखक हैं जिनका नाम है डब्ल्यू एच ऑडेन, उनके लिए पोएट्री यानी कविताएं जो थीं वो क्या थीं। तो हमें इस चैप्टर के शुरुआत में ही बताया गया है कि डब्ल्यू एच ऑडेन के लिए कविताएं जो थीं वह एक सीरियस गेम थी, इसीलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, serious game. तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 2 में पूछा गया है कि the line and the nightingale is dumb is taken from dash, यानी यह जो लाइन है जिसमें कहा गया कि जो नाइटेंगल है यानी बुलबुल है वह डम्ब हो चुका है, डम्ब का मतलब गूंगा हो चुका है, यह लाइन किस पोएम से लिया गया है? हमें ये पता है कि यह लाइन पोएम नंबर 3 जिसका नाम है now the leaves are falling fast से लिया गया है, इसलिए ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 3 में है कि and the nightingale is dumb and the dash will not come. तो यह लाइन चैप्टर से लिया गया है जिसमें कहा गया है कि and the nightingale is dumb and the angel will not come, यानी इस लाइन का मतलब ये हुआ कि जो नाइटेंगल यानी बुलबुल है वह अब गूंगी हो चुकी है और जो एंजल है, एंजल यहाँ पे ह्यूमन पर्सपेक्टिव को बताया गया है, यानी मानव का वही पुराना बर्ताव जो कि अब दोबारा आने वाला नहीं है, इसीलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी एंगल। तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 4 में है कि nurses to the grave are gone is from dash, यानी यह जो लाइन है जिसमें लिखा गया कि nurses to the grave are gone, nurses यहाँ पे बड़े-बड़े पेड़ को कहा गया है और कहा गया कि नर्सेस जो हैं वो ग्रेव की तरफ यानी कब्र की तरफ जा चुकी हैं। यह जो लाइन है वो किस चैप्टर से यानी किस पोएम से लिया गया है? तो हमें ये पता है कि यह लाइन पोएम नंबर 3 जिसका नाम है now the leaves are falling fast से लिया गया है, इसलिए ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 5 में है कि W H Auden won the dash prize in 1948, यानी इस चैप्टर के जो लेखक हैं जिनका नाम है डब्ल्यू एच ऑडेन, उनको 1948 में कौन सा प्राइज यानी पुरस्कार मिला था?
तो ये भी हमें चैप्टर के शुरुआत में ही बताया गया है कि डब्ल्यू एच ऑडेन को 1948 में पुलिजर प्राइज मिला था, इसीलिए ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 6 में है कि and the active hands must dash lonely on the separate knees, यानी इस लाइन में हमें कहा गया है कि जो हमारा एक्टिव हैंड है यानी हमारा हाथ जो है वो काफ़ी फुर्तीला है, वह अब फ्रीज हो चुका है। फ्रीज हो चुका है मतलब वह बिल्कुल रुक चुका है, जम चुका है। And lonely on the separate knees, जैसे कि हम बहुत तेज़ी में दौड़ के उसके बाद हम जब थक जाते हैं तो हम एक जगह पे रुकते हैं और हम अपने हाथों को अपने नीज पे यानी घुटनों पे रख करके थोड़ा आराम करते हैं। उसी प्रकार से यहाँ पे बताया गया है कि अब जो हमारा एक्टिव हैंड है यानी हम फुर्तीला हाथ है वह फ्रीज हो चुका है यानी जम चुका है और हमने अपनी हाथों को अपने नीज पे यानी घुटनों पे रख लिया है। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि and the active hand must freeze lonely on the separate knees, इसीलिए ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 7 में कहा गया है कि in the second line of the poem now the leaves are falling fast nurse stand for dash, यानी यह जो पोएम है यानी कविता है जिसका नाम है now the leaves are falling fast, इसके सेकेंड लाइन में एक वर्ड का यूज किया गया है जिसका नाम है नर्स। तो हमसे पूछा गया है कि इस नर्स शब्द का मीनिंग क्या है। तो ये भी हमें चैप्टर में बताया गया है कि नर्स का मीनिंग यहाँ पे एक पेड़ को कहा गया है, यानी जो पेड़ बड़ा होता है उसको हम लोग नर्स कहते हैं, इसीलिए ऑप्शन सी ए ट्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 8 में कहा गया है कि in the poem now the leaves are falling fast whispering neighbour stand for dash, यानी यह जो पोएम है, कविता है जिसका नाम है now the leaves are falling fast, इसमें विस्परिंग नेबर किसको कहा गया है। तो जब आप ये पोएम पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस पोएम में विस्परिंग नेबर जो है वो एजेंट ऑफ डेथ को कहा गया है, यानी मृत्यु के दूत को कहा गया है, इसलिए ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 9 में है कि trolls mention in the poem now the leaves are falling fast are dash mythological creatures, यानी ये जो कविता है जिसका नाम है now the leaves are falling fast, इसमें ट्रॉल्स जो है किसको कहा गया है। तो जब आप ये चैप्टर पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस चैप्टर में ट्रॉल्स स्कैंडिनेवियन माइथोलॉजिकल क्रिएचर्स को कहा गया है। ये एक ऐसे क्रिएचर्स होते हैं जो कि काफ़ी डरावने दिखते हैं, इसीलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए स्कैंडिनेवियन। इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 10 में है कि now the leaves are falling fast is dash poem, यानी ये जो कविता है जिसका नाम है now the leaves are falling fast, ये किस तरीके की कविता है। तो जब आप ये चैप्टर पढ़ेंगे और इसके मीनिंग को समझेंगे तो आपको पता चलेगा कि यह एक पेस्टिमिस्टिक और ऑप्टिमिस्टिक दोनों प्रकार की कविता है। पेस्टिमिस्टिक का मतलब होता है, पेस्टिमिस्टिक का मतलब होता है निराशावादी और ऑप्टिमिस्टिक का मतलब होता है आशावादी। तो जब आप ये चैप्टर पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस चैप्टर में आशावादी और निराशावादी दोनों प्रकार की बातें करी गई हैं। इसीलिए हम इसको कह सकते हैं कि यह एक पेस्टिमिस्टिक कम ऑप्टिमिस्टिक पोएम है। इसलिए ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 11 में है कि who has compose the poem now the leaves are falling fast, यानी ये जो कविता है जिसका नाम है now the leaves are falling fast, इसको किसने बनाया है? तो ये भी हमें चैप्टर की शुरुआत में ही बताया गया है कि इस कविता को डब्ल्यू एच ऑडेन ने लिखा है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 12 में है कि Auden won the Pulitzer Prize in dash, यानी इस चैप्टर के जो लेखक हैं जिनका नाम है डब्ल्यू एच ऑडेन, उन्हें पुलित्जर प्राइज कब मिला था? तो ये भी हमें चैप्टर के शुरुआत में बताया गया है कि डब्ल्यू एच ऑडेन को पुलित्जर प्राइज 1948 में मिला था, इसीलिए ऑप्शन बी 1948 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 13 में है कि whose white waterfall could bless travellers in their last dash, यानी ये चैप्टर का दो लाइन लिया गया है जिसमें कहा गया है कि whose white waterfall could bless travellers in their last distress, यानी यहाँ पे पहाड़ों की बात करी गई है कि पहाड़ जो होते हैं वो थोड़े ऊंचे होते हैं और उनकी चोटी से जो उजले रंग का झरना की तरह पानी गिरते रहता है, वो जो यात्री हैं उनको आखिरी तनाव के समय में भी काफ़ी मदद करता है। इसीलिए हम यहाँ पे कह सकते हैं कि whose white waterfall could bless travellers in their last distress, इसलिए ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 14 में है कि ऑडेन वाज डैश, यानी इस चैप्टर के जो लेखक हैं जिनका नाम है डब्ल्यू एच ऑडेन, वह क्या-क्या थे? तो ये भी हमें चैप्टर की शुरुआत में बताया गया है कि डब्ल्यू एच ऑडेन एक पोएट भी थे, यानी कवि भी थे, साथ साथ वह एक वर्स ड्रामेटिस्ट भी थे, यानी ड्रामा भी लिखते थे, और इसके साथ साथ वह एक ट्रांसलेटर भी थे। तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, all of these. तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 15 में है कि now the leaves are falling is dash, यानी यह जो कविता है जिसका नाम है now the leaves are falling, यह क्या है? तो आपको ये चीज़ पता होना चाहिए कि ये जो चैप्टर है जिसका नाम है now the leaves are falling, यह एक प्रकार का लिरिक है। लिरिक का मतलब होता है एक ऐसी कविता जो कि गीत के रूप में लिखी हुई होती है।
इसीलिए ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पे लगाते हैं टिक। और अगर आपको याद करना है कि कौन सा पोएम किस टाइप का है तो इसके लिए हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से जाकर के आप पढ़ सकते हैं और उसको याद कर सकते हैं। चलते हैं अब अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 16 में है कि now the leaves are falling fast dash the frustration inherent in human life. यानी ये जो कविता है जिसका नाम है now the leaves are falling fast, यह क्या दिखाता है? तो ये भी हमें चैप्टर के इंट्रोडक्शन में ही बताया गया है कि now the leaves are falling fast जो कविता है वह मनुष्य के जीवन में जो फ्रस्ट्रेशन है उसको इनेक्ट करता है, यानी बताता है। इसीलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इनेक्ट्स। तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 17 में है कि W H Auden has written the poem dash, यानी डब्ल्यू एच ऑडेन ने किस कविता को लिखा है? तो ये भी हमें चैप्टर की शुरुआत में ही बताया गया है कि डब्ल्यू एच ऑडेन ने पोएम नंबर 3 जिसका नाम है now the leaves are falling fast को लिखा है, इसलिए ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 18 में है कि द प्रैम्स आर डैश। तो ये भी लाइन इस चैप्टर से लिया गया है जहाँ पे बताया गया है कि द प्रैम्स आर रोलिंग। यहाँ पे जो वर्ड यूज किया गया है प्रैम्स, ये बच्चों के गाड़ी के लिए यूज किया गया है। यह एक ऐसा गाड़ी होता है जिसमें छोटे बच्चों को बैठा करके हम हाथों से चलाते हैं। तो वहीं इस चैप्टर में बताया गया है कि जो प्रैम्स हैं वो खुद ब खुद अब रोल कर रहा है, यानी आगे की तरफ चल रहा है। इसलिए ऑप्शन डी रोलिंग इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 19 में है कि the travellers are we dash being moving toward our death. तो ये भी हमें चैप्टर में बताया गया है कि यहाँ पे जो ट्रैवलर्स हैं यानी यात्री हैं वो इंसानों के बारे में बताया गया है, यानी ह्यूमन बींग्स के बारे में बताया गया है जो कि अब अपनी मृत्यु की तरफ बढ़ रहे हैं। इसीलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A human being. तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 20 में है कि human life is no better than dash. तो ये भी हमें चैप्टर में बताया गया है कि मनुष्य का जो जीवन है वो कुछ मौत से कम नहीं है, यानी रोज प्रतिदिन के जीवन में वो बार बार मरता है, क्योंकि अब उसकी जो जीवन है उसमें बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन, प्रॉब्लम्स ये सब भरी पड़ी हैं। इसलिए इस चैप्टर में बताया गया है कि मनुष्य का जो जीवन है वो अब मृत्यु से कुछ कम नहीं है। इसलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी डेथ। तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 21 में है the leaves are falling dash. ये तो चैप्टर का टाइटल ही है जहाँ पे बताया गया है कि the leaves are falling fast, इसीलिए ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 22 में है कि Auden won the Pulitzer Prize for his collection of poem dash. यानी इस चैप्टर के जो लेखक हैं जिनका नाम है डब्ल्यू एच ऑडेन, उन्होंने किस कविता के सीरीज के लिए पुलित्जर प्राइज को जीता था? तो ये, तो ये भी हमें चैप्टर के शुरुआत में बताया गया है कि डब्ल्यू एच ऑडेन ने द एज ऑफ एंजाइटी के लिए पुलित्जर प्राइज को जीता था, इसीलिए ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 23 में है कि the dash has become dumb to see the leafless trees. तो ये भी हमें चैप्टर में बताया गया है कि जो नाइटेंगल हैं यानी बुलबुल हैं वो अब डम्ब हो चुकी हैं यानी गूँगे हो चुकी हैं, इसीलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा the nightingale has become dumb to see the leafless trees, इसीलिए ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 24 में है कि dash waterfall could bless the travellers passing through that way, यानी किस तरीके के जो वाटरफॉल हैं वह उन ट्रैवलर्स को यानी उन यात्री को आराम देती हैं जो कि उस रास्ते से होकर के गुजरते हैं। तो ये हमें चैप्टर में बताया गया है कि पहाड़ पर से जो उजले रंग के यानी वाइट कलर की जो वाटरफॉल आती है यानी वो झरना गिरते रहता है पानी का, वह उन यात्री को आराम पहुंचाता है जो यात्री उस रास्ते से होकर के जाते हैं, इसलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा white waterfall. So option number B इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। Question number, question number 25 में है कि the falling of dash refer to speedily arrival of death, यानी किस चीज़ का गिरना ये बताता है कि मृत्यु जो है वो तेजी से आ रही है। तो ये भी हमें चैप्टर के शुरुआत में ही बताया गया है कि the falling of leaf refer to speedy arrival of death. तो जैसा कि इस चैप्टर का नाम ही है कि the leaves are falling fast, तो यहाँ पे पत्तों की ही बात करी जा रही होगी, तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि the falling of leaf refer to the speedy arrival of death, यानी पत्तों का गिरना जो है वो बताता है कि मौत तेजी से आ रही है, इसीलिए ऑप्शन ए लीव्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 26 में है कि the dash of death are the whispering neighbours. तो ये भी हमें चैप्टर में बताया गया है कि the messenger of death are the whispering neighbour. तो इस चैप्टर के जो लेखक हैं जिनका नाम है डब्ल्यू एच ऑडेन, उन्होंने बताया है इस चैप्टर में जो मैसेंजर ऑफ डेथ हैं यानी मृत्यु के दूत जो हैं वो विस्परिंग नेबर हैं, इसलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मैसेंजर। तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 27 में है कि whispering neighbour left and right is a line from poem dash, यानी यह जो लाइन है जहाँ पे कहा गया है कि जो विस्परिंग नेबर हैं वो लेफ्ट और राइट यानी चारों तरफ है। विस्परिंग नेबर यहाँ पे मैसेंजर ऑफ डेथ को कहा गया है यानी मृत्यु के दूत को कहा गया है। तो ये जो लाइन है वो किस पोएम से लिया गया है? तो हमें पता है कि यह जो लाइन है यह पोएम नंबर 3 जिसका नाम है now the leaves are falling fast से लिया गया है, इसलिए ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ।
क्वेश्चन नंबर 28 में है कि nurse's flower will not last is a line written by dash. आपको पता होना चाहिए कि इस चैप्टर में जो बड़ा सा पेड़ है उसको नर्स कहा गया है और उसके आसपास में जो छोटे-छोटे पौधे होते हैं उसको नर्सेस फ्लावर कहा गया है। तो यहाँ पे जो लाइन है जहाँ पे कहा गया है कि nurse's flower will not last, यानी वो जो छोटे-छोटे पौधे हैं वो ज़्यादा दिन तक अब नहीं चलने वाले हैं। यह लाइन किसके द्वारा लिखा गया है? तो हमें पता है कि इस चैप्टर के जो लेखक हैं जिनका नाम है डब्ल्यू एच ऑडेन, उन्हीं के द्वारा यह लाइन भी लिखा गया है, इसलिए ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 29 में है कि who run scolding for their food in now the leaves are falling fast, यानी ये जो कविता है जिसका नाम है now the leaves are falling fast, उसमें खाने के लिए कौन तेजी से दौड़ रहा है और चिल्लाते हुए दौड़ रहा है। ये भी हमें चैप्टर में बताया गया है। जो ट्रॉल्स हैं, ट्रॉल्स एक प्रकार के अद्भुत से डरावने दिखने वाले क्रिएचर्स होते हैं, वहीं इस चैप्टर में खाने के लिए तेजी से दौड़ रहे हैं और चिल्लाते हुए दौड़ रहे हैं, इसीलिए ऑप्शन ए ट्रॉल्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 30 में है कि now the leaves are falling fast talks about dash of human life, यानी ये जो कविता है जिसका नाम है now the leaves are falling fast, ये मनुष्य जीवन के किस चीज़ के बारे में बात करता है। तो ये भी हमें चैप्टर के शुरुआत में ही बताया गया है कि now the leaves are falling fast ये मनुष्य जीवन के फ्रस्ट्रेशन के बारे में बात करता है, यानी मनुष्य के जीवन में कितना निराशा है उस बारे में यह चैप्टर बात करता है, इसीलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए फ्रस्ट्रेशंस। इस पे लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ।
तो यहाँ पे होता है आपका चैप्टर समाप्त। आपने यहाँ तक वीडियो को देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब आपसे मिलते हैं हम अगले चैप्टर में। तब तक के लिए अगर आपको किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप हमें कमेंट में लिख के ज़रूर पूछ सकते हैं। हम आपके डाउट को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। Thank you very much.